क्या आप अपना फूड डिलीवरी बिजनेस शुरू करना चाहते हैं? समझ भी नहीं आ रहा है किस तरीके से करें, कैसे करें। तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ किस तरीके से आप फूड डिलीवरी बिजनेस शुरू कर सकते हैं, अपने घर से भी शुरू कर सकते हैं, या अगर आप किसी रेंटेड प्रॉपर्टी या कहीं से भी अगर आप अच्छे कम खर्च में बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा ताकि आप सफल बिजनेस शुरू कर सकें। और उसी के साथ साथ इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, डिसलाइक करें तो आपको पसंद नहीं आया। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हमारे 95% व्यूअर्स जो हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं और सिर्फ 5% व्यूअर्स 8000 हैं। तो मैं सबको धन्यवाद कहना चाहता हूं कि आज हमारे 8000 सब्सक्राइबर्स हुए हैं। और इसी के साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको बिजनेस के बारे में, स्टार्टअप के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिले। और अगर आप हमारे प्राइवेट कम्युनिटी के साथ जुड़ना चाहते हैं जहाँ पे हम हैंड होल्डिंग करते हैं स्मॉल बिजनेस ओनर्स की, आप जैसे बंदों के लिए, आप जैसे बंदियों के लिए जो अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो आप हमारे प्राइवेट ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ रहेगा जहाँ पे हम आपको हैंड होल्डिंग करेंगे। हमारे जो प्राइवेट जूम सेशंस होते हैं, इंटरेक्शन इंटरेक्शन सेशन होते हैं, उसके पार्ट आप हो सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कैसे आप सफल स्टार्टअप एक फूड डिलीवरी बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो शुरू करने से पहले मैं आपको जब डिटेल्स बताऊंगा, अगर आप इसको संक्षेप में जानना चाहते हैं, इसको पढ़ना चाहते हैं इसके बारे में, तो आप हमारे ब्लॉग में जाके इसके बारे में पूरा डिटेल जो है ये दिया हुआ है। यहाँ पे कौन से वीडियोस, रिलेटेड वीडियोस, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है, आप इसको चेक कर सकते हैं। इस ब्लॉग का आपका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा, आप उसको जाके चेक कर सकते हैं। और हमारे startup योगिस ब्लॉग को आप फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे बहुत सारे आपको ब्लॉग्स मिलेंगे, लिंक्स मिलेंगे जहाँ से आपको स्टार्टअप के बारे में बहुत सारी जानकारी मिलेगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे food delivery business from home. तो फूड डिलीवरी यहाँ पे आप होम किचन भी हो सकता है, या आप अगर फास्ट फूड का अगर शुरू करना चाहते हैं तो यहाँ पे कुछ भी आप कर सकते हैं। मतलब फूड फूड एज इन कोई भी फूड हो सकता है, veg non veg doesn't really matter. यहाँ पे आपको डिसाइड करना पड़ेगा आप कौन से फूड बिजनेस को लेके काम करना चाहते हैं। It does not define any specific food. अगर आप एक फास्ट फूड रेस्टोरेंट चलाना चाहते हैं, कुछ भी चलाना चाहते हैं, डजंट रियली मैटर। बट इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा स्पेशलाइज करूंगा, स्पेसिफिक चीजें बताऊंगा किस तरीके से आप डिलीवरी, फूड डिलीवरी का बिजनेस शुरू कर सकते हैं, अपने घर से भी शुरू कर सकते हैं। उसको बाद अब अगर आप उसको ग्रो करना चाहते हैं, आपको सक्सेस मिल रहा है, उसको अगर ग्रो करना चाहते हैं, किस तरीके से उसको बाद में आप लेटर ऑन स्केल अप भी कर सकते हैं। और अगर आपका बिजनेस बहुत अच्छा चला, ब्रांड अगर आपने तैयार कर लिया, तो किस तरीके से आप उसको फ्रेंचाइज भी कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई भी बिजनेस जब आप शुरू करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहला चीज़ आपको समझना पड़ेगा। बहुत सारे आपको यूट्यूब में वीडियोस मिलेंगे जो क्या क्या सब बोलते हैं मुझे समझ भी नहीं आता है, पर यहाँ पे कोई भी जब आप धंधा करोगे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका Customer की। अगर आपको Customer ही पता नहीं है तो धंधा शुरू करके फायदा नहीं है, क्योंकि जब भी आप धंधा शुरू करते हैं you are looking to solve a problem of a customer.
और उसके बाद आपको ये चीज़ भी समझना पड़ेगा who is your user and who is your buyer, क्योंकि बहुत बार क्या होता है, अगर आप ट्यूशन पढ़ने जाते हैं, ट्यूशन यूज पढ़ता कौन है, स्टूडेंट पढ़ता है, पैसा कौन देता है, माँ बाप देते हैं। तो यूजर कौन होता है, जो स्टूडेंट है वो होता है, और बायर कौन होता है, माँ बाप होते हैं। तो आप जब कोई भी फूड बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका यूजर कौन है और आपका बायर कौन है, ये आपको सबसे पहले डिफाइन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्पेसिफिकली ओल्ड एज जो लोग हैं, जो अपार्टमेंट में रहते हैं, कॉम्प्लेक्स में रहते हैं, जिनके बच्चे जो है बाहर रहते हैं, जो अकेले हैं, खुद का खाना खुद नहीं पका सकते हैं या कोई हेल्थ इश्यूज है, क्योंकि जब भी आप सिक्सटी सेवेंटी प्लस हो जाते हैं, उनके बच्चे जो है शादीशुदा हो जाते हैं या घर से उनको निकाल दिया जाता है या घर छोड़ के चले जाते हैं। न्यूक्लियर फैमिलीज अभी सब कुछ हो गया है, न्यूक्लियर नहीं प्रोटॉन फैमिलीज, बहुत छोटा छोटा फैमिलीज हो गया। और जो ओल्ड एज जो फैमिली मेम्बर्स हैं, बुजुर्ग जो हैं, उनको ये बहुत हेल्प चाहिए होती है, उनको हेल्थ केयर चाहिए होता है, उनको फूड चाहिए होता है। तो आपका सबसे पहला यूजर बेस होता है कि खाना कौन आपसे लेगा, वो है होम डिलीवरी स्पेसिफिकली, वो है ओल्ड एज। नेक्स्ट हो जाते हैं जो स्टूडेंट्स हैं, जो हॉस्टल में रहते हैं, हॉस्टल में रहते हैं या स्कूल, आप देखोगे स्पेसिफिकली बोर्डिंग स्कूल या कॉलेज, जो कॉलेज में रहते हैं तो उनको खाने की ज़रूरत होती है। ऑब्वियसली उनको हॉस्टल का खाना आपको पता ही है, लोग कहते हैं हॉस्टल का खाना नहीं खाना है। बहुत लोग मेस में रहते हैं, बहुत लोग घर भाड़ा करके रहते हैं, दो तीन दोस्त जो है वो एक साथ भाड़ा करके रहते हैं, तो वो आपका एक ऑडियंस हो जाता है। नेक्स्ट हो जाता है कि ऑफिस, ऑफिस में जो लोग जाते हैं, ऑफिस में जो बहुत दूर रहते हैं या आपके घर से बहुत दूर रहते हैं, ट्रांसफरेबल जॉब है, उनको खाना बनाने का टाइम नहीं मिलता, खाना उनको अच्छा चाहिए होता है, बाहर का जो ठेले का खाना वो खाना नहीं चाहते क्योंकि उससे जॉन्डिस होता है, पेट खराब होता है। तो ऑफिस गोअर्स स्पेसिफिकली जो आसपास खाना ढूंढ रहे हैं, स्वादिष्ट अच्छा खाना ढूंढ रहे हैं। फोर्थ जो सेगमेंट है वो है हॉस्पिटल्स। मैं हॉस्पिटल में खाना देने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, जो आपके पेशेंट होते हैं, पेशेंट पार्टी जो होता है, उनके उनके जो रिलेटिव्स होते हैं वो आसपास में देखोगे होटल के हॉस्टल के पास में आपके बहुत सारे होटल्स होते हैं और वो होटल्स में आपके जो रिलेटिव्स रहते हैं उनको भी खाना चाहिए होता है, उनको ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं बट जिंदा रहने के लिए कम खर्च में अच्छा खाना चाहिए होता है। तो पेशेंट के जो रिलेटिव्स हैं उनको खाना चाहिए होता है। तो ये आपके अभी इमीडिएट अगर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो ये आपके चार सेगमेंट हो गए हैं जो आपके जो प्रोडक्ट है, जो खाना आप बेचेंगे उसके कंज्यूमर्स हैं। और उसके बाद आपको ये देखना पड़ेगा उसके पैसा कौन देगा। पैसा टिपिकली यहाँ पे आइदर, तो यहाँ पे बायर कौन है, पैसा कौन देगा आपको, पैसा पैसा कहाँ से आएगा आपका पैसा। तो यहाँ पे अगर आप ओल्ड एज देखते हैं तो बहुत सारे बच्चे जो हैं जो बहुत दूर रहते हैं वो अपने माँ बाप के लिए पेमेंट करते हैं तो उनके बच्चे पेमेंट करेंगे। अगर आपके बेटे, बेटा या बेटी अगर पढ़ता है तो उनके पेरेंट्स जो हॉस्टल में रहते हैं उनके पेरेंट्स पे करेंगे। अगर आपके पेशेंट पार्टी है तो ऑब्वियसली पेशेंट पार्टी पे करेगा। सो टिपिकली इस सेगमेंट में आपका जो बायर होता है वो यूजर और बायर सेम ही होता है। Typically user and buyer are the सेम। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा डिफरेंशिएशन नहीं करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप ये चीज़ आपको पहले से डिफाइन करना पड़ेगा ताकि आपको ये पता चले कि आप किसको टारगेट करोगे। जब ट्यूशन टारगेट करते हो तो यहाँ पे आपको पेरेंट्स को टारगेट करना पड़ता है, क्योंकि पेरेंट्स आपको पे करते हैं, फिर वो स्टूडेंट आपसे आके पढ़ता है। तो इसी तरीके से आपको यूज़र और बायर जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये अगर नहीं जानते, ये अगर आपका क्लियर नहीं होता है तो फिर बहुत दिक्कत आपको होने वाली है बिजनेस जब आप चलाएंगे। तो यहाँ पे चलिए डिस्कस करते हैं Location, मतलब आपको कौन से Location में होने से ये बिजनेस जो है ये अच्छा चलेगा। ये टिपिकली ऑल Location में ये चलेगा। ऑल Location का मतलब है कि हाँ, कहीं पे ज़्यादा पैसा मिलेगा, कहीं पे कम पैसा मिलेगा। अर्बन एरिया, क्योंकि लोगों को खाना चाहिए, लोगों को रोटी कपड़ा मकान चाहिए होता है, खाने के लिए खाना चाहिए होता है, रहने के लिए मकान चाहिए होता है और पहनने के लिए कपड़ा चाहिए होता है, ये मैंडेटरी है। उसके बाद पढ़ाई लिखाई बाद में आती है, खुद जिंदा रहेंगे उसके बाद ही पढ़ाई लिखाई होती है, मौज मस्ती होती है, इंटरनेट होती है। तो यहाँ पे अर्बन एरिया में भी, semi urban area, rural area में भी आप टारगेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे मैंने कहा कि आपका ओल्ड एज होम, आपको ये देखना पड़ेगा कहाँ पे ओल्ड एज होम है, कहाँ पे स्कूल कॉलेजेस हैं आसपास में, क्योंकि आपको ऐसा पॉपुलेशन देखना पड़ेगा जो अपना खाना खुद नहीं बना सकती या बनाने के लिए उनके पास टाइम नहीं है या सामर्थ्य नहीं है या उनके पास वो पेशेंस नहीं है, वो स्किल सेट नहीं है। और जैसे मैंने आपको कहा, चार सेगमेंट मैंने आपको बता दिया। ये चार सेगमेंट जो है ये बहुत ही डिपेंड करते हैं दूसरे के ऊपर जब उनको खाना चाहिए होता है, ठीक है। तो अर्बन एरिया में आपको अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स में आपको ओल्ड एज कपल मिल जाएंगे, ओल्ड एज होम मिल जाएगा। स्कूल कॉलेज के एरिया में आप आसपास में अपना जो है बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। और अगर आप किसी हॉस्पिटल के आसपास, क्योंकि आप जिस जगह पे रहते हैं जहाँ पे ऑब्वियसली रेसिडेंशियल एरिया में रहते हैं, रेसिडेंशियल एरिया में हॉस्पिटल, स्कूल्स, कॉलेजेस और कॉम्प्लेक्स जो होता है, अपार्टमेंट्स तो आसपास कहीं ना कहीं with in two three kilometre radius तो होगा ही है। तो यहाँ पे आप रूरल एरिया में रहें या सेमी अर्बन एरिया में रहें या अर्बन एरियाज में रहें, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। एक होता है हॉस्पिटल, एक होता है स्कूल, स्कूल और कॉलेज, और एक होता है रेसिडेंशियल अपार्टमेंट। ये तो आपको मिल ही जाएगा। तो ये तीन जगह अगर आपके आसपास में है तो आप इस Customer बेस को टारगेट कर सकते हैं। सो इस जगह पे आपको बहुत अच्छा एक न्यूज़ है आपके लिए, आप कोई भी Location में बेस्ड हो, आप इस बिजनेस को वहां से शुरू कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि यहाँ पे आपको क्या लाइसेंस चाहिए होगा, क्योंकि गाड़ी चलाने के लिए लाइसेंस चाहिए होता है, दुकान चलाने के लिए लाइसेंस चाहिए होता है, बस चलाने के लिए लाइसेंस चाहिए होता है। तो यहाँ पे जब भी आप बिजनेस शुरू करने वाले हैं तो ये चीज़ आपको एसेंशियली ध्यान रखना पड़ेगा कि क्या-क्या लाइसेंसेस चाहिए होता है, क्या-क्या स्पेशल लाइसेंसेस चाहिए होता है। कोई भी जब आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ट्रेड लाइसेंस लेना पड़ेगा, क्योंकि आप ट्रेड कर रहे हो। ट्रेड लाइसेंस आपको कहाँ से मिलता है? आपकी जो म्यूनिसिपैलिटी होती है या आपका जो आ, जहाँ पे आप रहते हैं नगर पालिका होती है, उनके पास जाके आप इसके बारे में जान सकते हैं, या किसी भी आसपास के लॉयर, सीए या कोई भी फाइनेंस के अकाउंट का जो काम करता है वो आपको बता सकता है कि किस तरीके से आप अपने एरिया में ट्रेड लाइसेंस रिसीव कर सकते हैं, उसको बना सकते हैं। ट्रेड लाइसेंस का भी आपका बहुत सारे वो होते हैं, प्रोप्राइटरशिप होता है। प्रोप्राइटरशिप मतलब आप सिंगल ओनर है, प्रोप्राइटरशिप आप कर सकते हैं, एलएलपी कर सकते हैं, प्राइवेट कंपनी, बहुत कुछ कर सकते हैं। पर इनिशियली आप प्रोप्राइटरशिप में काम कर सकते हैं या एक डिसेंट आपको ट्रेड लाइसेंस लेना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर आप पे कोई कभी केस करते हैं, कोई भी दिक्कत होती है, लीगल कोई भी कॉम्प्लिकेशंस आता है, तो आप ये बोल सकते हो कि मेरे पास तो ट्रेड लाइसेंस है तो मैं ट्रेड कर सकता हूँ। नहीं तो बोलेगा कि आपके बिना ट्रेड लाइसेंस के कैसे आप धंधा कर रहे हैं, बिना ट्रेड लाइसेंस के आप सामान कैसे बेच रहे हैं। और उसी के साथ साथ जब भी आप ऑनलाइन कुछ बेचना चाहते हैं, किसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से बेचना चाहते हैं, तो आपके पास ट्रेड लाइसेंस होना ही पड़ेगा। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे आपको कोई स्पेशल लाइसेंस चाहिए कि नहीं, क्योंकि क्योंकि आप यहाँ पे खाना बेच रहे हो तो आपका फसाई फसाई का आपका एक लाइसेंस होता है, एक सर्टिफिकेट होता है। इसका मतलब अलग से कुछ नहीं है, यहाँ पे ये सर्टिफिकेशन आपको दिया जाता है कि आप खाना बना रहे हो, खाना खाने लायक है, आप जिस जगह पे खाना पका रहे हो या बना रहे हो वो जगह साफ सुथरा है और आपका खाना जो है खाना खा के कोई मरने वाला नहीं है, ये आपका गवर्नमेंट का सर्टिफिकेशन है। तो जब भी आप देखोगे कोई भी ब्रेड खरीद रहे हो, बिस्किट खरीद रहे हो, आप भुजिया खरीद रहे हो, वहाँ पे देखोगे उस पैकेट में, उस पाउच में आपका फसाई का एक आपका सिंबल रहेगा, F S S A I, food safety something something ऐसा कुछ होता है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रोवाइड करती है। तो इस सर्टिफिकेट को आपको लेना पड़ेगा अगर आप स्विगी में अपना जो खाना है वो बेचना चाहते हैं, जोमेटो में या कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म, कोई भी ऐसा एग्रीगेटर के माध्यम से बेचना चाहते हैं, वहाँ पे ये एक प्री रिक्विजिट रहता है कि ये आपके पास होना ही पड़ेगा अगर आप ऑनलाइन में अपना जो खाना है हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू बेचना चाहते हैं। पर अगर आप खुद बेच रहे हैं लोकल एरिया में, खुद घर में जाकर डिलीवर कर रहे हैं या दो डिलीवरी बॉय के माध्यम से आप काम करवा रहे हैं, तो वहाँ पे आपको फसाई के बिना भी आप कर सकते हैं, बाद में आप फसाई ले सकते हैं। इस सर्टिफिकेट को लेना मैंडेटरी है अगर आप कुछ प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ना चाहते हैं, अपने फ्रेंचाइजी खोलना चाहते हैं या पैकेट फूड अगर आप बेचना चाहते हैं ऑनलाइन के माध्यम से, क्योंकि इस सर्टिफिकेट से लोगों को एक भरोसा होता है कि मेरा खाना सही जगह पे बन रहा है, क्योंकि आपको जैसे पता है कि नाले के पानी से लोग खाना बनाते हैं, <laughs> तो ये, ये लोगों में एक डर हमेशा पैदा हो जाता है कि मेरा खाना क्या, मैं तो मतलब नाले का पानी तो नहीं पी रहा हूँ खाने में। तो ये चीज़ फसाई से क्या होता है कि एटलीस्ट एक भरोसा रहता है कि चलो खाना जो है वो सही जगह पे बन रहा है। तो चलिए बात करते हैं कि यहाँ पे आपका कितना निवेश करना पड़ेगा, प्रॉपर्टी कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा अगर आप कुछ करना चाहते हैं, वर्किंग कैपिटल कितनी चाहिए बिजनेस को चलाने के लिए, क्या-क्या वर्किंग कैपिटल चाहिए, कितना इक्विपमेंट चाहिए, क्योंकि बिना इसके Capital Investment के, बिना पूंजी के अगर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो बिजनेस होता नहीं है टिपिकली और आप उसको ज़्यादा दिन चला नहीं पाएंगे। तो वर्किंग कैपिटल यहाँ पे जब भी आप कोई बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो इस जगह पे क्योंकि आप घर से खाना बना रहे हैं तो घर का सामान ही इस्तेमाल कीजिए घर का खाना बनाने के लिए, तो आपको वर्किंग कैपिटल की वैसी ज़रूरत नहीं होती है। जैसे आपका बिजनेस ग्रो करता है, शायद से आपको बड़ा फ्रिज खरीदना पड़े, बड़ा फ्रीजर खरीदना पड़े, बड़ा गैस ओवन, गैस ओवन ये सब खरीदना पड़े, तो वर्किंग कैपिटल आप अपने घर के खाने से शुरू कीजिए, वहाँ पे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट तो कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। पर आपको सेल्स और मार्केटिंग, आपको तो मार्केटिंग और सेल्स करना पड़ेगा, बिना सेल्स और मार्केटिंग के आपके बिजनेस के बारे में तो कोई जान नहीं पाएगा। अगर आप एफबी पे ऐड देते हैं और गूगल में आप अगर यूट्यूब वीडियोस बना के अगर अपलोड करते हैं तो उसमें अगर आप खर्चा करते हैं तो महीने में तीन हज़ार रुपये से आप शुरू कर सकते हैं, या इवन आप पाँच सौ रुपये से भी प्रति महीने आप शुरू कर सकते हैं। एटलीस्ट आपके लोकल एरिया में आपके बारे में लोगों को जानकारी होगी, आपके बारे में वो जान पाएंगे कि आप खाना बनाते हैं और उसको सेल करते हैं। तो वर्किंग कैपिटल आप दस हज़ार रुपये लेके शुरू कीजिए, पर मंथ आप तीन हज़ार रुपये खर्चा कीजिए मार्केटिंग में, और आपका जो भी खाना पकाना या पैकिंग सामग्री जो होती है, पैकिंग की सामग्री पैकिंग की सामग्री आप लोकल भी खरीद सकते हैं, ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। यहाँ पे आपको हज़ार दो हज़ार में आपको एल्यूमिनियम फॉइल वाले कंटेनर भी मिल जाते हैं। तो उसके माध्यम से आप वो अगर बिकता भी नहीं है तो घर में आप छोटा मोटा सामान प्याज व्याज या मसाला रखने के लिए तो यूज़ कर ही सकते हो। तो यहाँ पे कुछ आपका वेस्टेज नहीं जाएगा। जब भी आप शुरू करेंगे दस पंद्रह हज़ार रुपये लेकर आराम से आप शुरू कर सकते हैं। मेन आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो है मार्केटिंग पे इन्वेस्ट करना है। अगर आप जोमेटो, स्विगी या ऐसे कोई प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे शायद से आपको थोड़ा सा इन्वेस्ट करना पड़े अपना लोगो वोगो ये सब बनाने के लिए। और यहाँ पे जब आप रजिस्टर करेंगे अपने ट्रेड लाइसेंस को, वहाँ पे आपका चार से पाँच हज़ार रुपये डिपेंड करता है कि अगर आप खुद करते हैं तो कोई ज़्यादा ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा, आप किसी के थ्रू से करवाते हैं तो चार से पाँच हज़ार रुपये आपका इन्वेस्टमेंट हो जाता है आपके बिजनेस को रजिस्टर करने के लिए। एफ एस I का भी सर्टिफिकेट आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, बहुत सारे एजेंसीज आपको हेल्प कर सकती हैं या अगर आप खुद करना चाहते हैं खुद भी कर सकते हैं। So with an investment of fifteen thousand आप अपना बिजनेस जो है वर्किंग कैपिटल लेके शुरू कर सकते हैं या ट्वेंटी थाउजेंड लेके, और इसको लेटर ऑन ये रोलिंग कैपिटल हो जाएगा कि जब भी आपका जितना माल बिकेगा उतना आप उसको रोलिंग करते रहेंगे। नेक्स्ट हो जाता है कि प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी यहाँ पे तो आपको अलग से तो नहीं चाहिए, आप अपने घर वाले किचन से शुरू कर रहे हैं तो आपको अलग से तो प्रॉपर्टी नहीं लेनी पड़ेगी, आपको अलग मकान नहीं लेना पड़ेगा। पर हाँ, अगर आपका बिजनेस ग्रो कर रहा है तो फिर आप स्लोली एंड ग्रेजुअली दूसरे किसी Location में मूव कर सकते हैं, बड़े किचन को हायर कर सकते हैं, उसको रेंटल पे ले सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान रखें कि अनलेस एंड अनटिल अगर आपको आपका बिजनेस ग्रो नहीं कर रहा है तो आपको तो ज़्यादा हेडेक नहीं लेना है और आपको तो शॉप फ्रंट नहीं चाहिए। आपको शॉप फ्रंट मतलब कोई रास्ते के ऊपर, मेन रोड के ऊपर तो दुकान आपको नहीं चाहिए होगा। आप तो अपने घर से ही शुरू कर रहे हैं, आप अपने रेसिडेंशियल एरिया से ही इसको ऑपरेट करेंगे, तो इस जगह पे आपको कमर्शियल प्रॉपर्टी लेने की जरूरत नहीं है। आप रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी से ही आप सेफ्टी प्रिकॉशन लेके आप अपने बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। नेक्स्ट हो जाता है कि इक्विपमेंट में कितना इन्वेस्ट करें, कि कितना निवेश करना है, क्या खरीदना है, क्योंकि अगर आप अगरबत्ती का फैक्ट्री खोलना चाहते हो तो अगरबत्ती का मशीन खोलना खरीदना पड़ता है, अगर आप फोटोग्राफी करना चाहते हो तो फोटोग्राफी के लिए कैमरा खरीदना पड़ता है, माइक खरीदना, बहुत कुछ खरीदना पड़ता है। पर यहाँ पे कितना इन्वेस्टमेंट है, यहाँ पे आपके रसोई का जो चूल्हा है वही आप इस्तेमाल करोगे, अलग से तो इन्वेस्टमेंट तो कुछ है नहीं। पर यहाँ पे आप अगर लीगल वे में काम कर रहे हैं तो फिर यहाँ पे आपको कमर्शियल गैस का जो लाइन होता है, ब्लू सिलेंडर वाले जो होते हैं, कमर्शियल जो गैस सिलेंडर होते हैं, वो आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि आप ये कमर्शियल प्रोसेस के लिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो ब्लू सिलेंडर उसके लिए आप नेट पे जाएं या लोकल जो आपको गैस सप्लाई करता है उससे आप संपर्क करें, वो आपको मदद करेगा। ब्लू सिल कलर का, डीप ब्लू कलर का जो सिलेंडर आता है, और उसी के साथ साथ जब आप ग्रो करेंगे आपका वॉल्यूम बढ़ेगा, तब आप इन्वेस्ट करेंगे, बड़ा चूल्हा खरीदेंगे, बड़ा बेकिंग मशीन खरीदेंगे, बड़ा माइक्रोवेव ओवन खरीदेंगे, टोस्टर खरीदेंगे। वो भी आजकल आपके बहुत ही कम खर्चे में आ जाता है, दस पंद्रह बीस हज़ार में आपका डो मेकर आ जाता है। बहुत कुछ बढ़िया आजकल इतना फायदा हो गया ना, इतना सुविधा हो गया।
आपको कुछ भी ईएमआई में तो मिल ही जाता है और हर एक चीज़ का दाम इतना कम हो गया कि घर घर आप आराम से बिजनेस शुरू कर सकते हैं। ऐसे छोटे छोटे सूक्ष्म माइक्रो बिजनेसेस शुरू करके अपने करियर को आगे बढ़ा सकते हैं, अपनी कम्युनिटी को भी आगे बढ़ा सकते हैं और लोगों को बहुत अच्छा आप सर्विस दे सकते हैं। तो इक्विपमेंट में भी इनिशियल इन्वेस्टमेंट कुछ नहीं है, बाद में लेटर ऑन आप 10, 15 या पच्चीस हज़ार पचास हज़ार लेके आप इन्वेस्ट कर सकते हैं जब आप देख रहे हैं कि आपका बिजनेस जो है स्लोली एंड ग्रेजुअली ग्रो कर रहा है। तो चलिए बात करते हैं कि Margin के बारे में कि इस बिजनेस में कितना Margin है। Typically food business is a very good business, यहाँ पे Margin बहुत हाई रहता है, पर टिपिकली लोग, मैंने ये भी देखा है कि सौ परसेंट आपका डेढ़ सौ परसेंट Margin है, मतलब उनका अगर बीस टका खर्चा हुआ है वो उसको पैंतालीस रुपये साठ रुपये में बेच रहे हैं। एग रोल पकड़ लो या आपका तीस रुपये का एग रोल है वो उसको साठ रुपये में बेच रहे हैं, सत्तर रुपये में बेच रहे हैं। सो आपका Margin जो है बहुत ही हैवी होता है। पर इस जगह पे ये चीज़ भी मैं आपको बता देता हूँ, एक एस्टेरिक्स भी होता है, कंडीशन सप्लाई होती है, वो ये है कि ये कंज्यूमेबल है, ये कंज्यूमेबल है। कंज्यूमेबल का मतलब ये हो जाता है कि आपको इस चीज़ को कंज्यूम करना पड़ेगा, 24 घंटे के अंदर कंज्यूम करना पड़ेगा। अगर आप खाना बना रहे हैं, बल्क में खाना बना रहे हैं, तो आपको 24 घंटे के अंदर इसको कंज्यूम करना पड़ता है। बहुत जगह पे 12 घंटे के अंदर। आप आज खाना बनाया आपने, उसको 10 दिन बाद, मैं आपको मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की बात नहीं कर रहा हूँ, लोकल खाना मतलब दिन में खाना खाना है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। आप 24 घंटा मतलब उसको 10 दिन बाद तो बेच नहीं सकते हो, उसको 24 घंटे के अंदर कंज्यूम करना पड़ता है। तो इसमें आपको वेस्टेज भी आपको कंसिडर करना पड़ेगा। तो इसलिए Margin अगर ज़्यादा भी होता है फिर भी आपको यहाँ पे वेस्टेज ध्यान में रखना है, क्योंकि इस बिजनेस में wastage is a very big concern. अगर आप फोटोग्राफी करते हैं, फोटो तो आपका वेस्ट नहीं होता है। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग वेल्डिंग करते हैं तो वेल्डिंग जो है, आपने ग्रिल बना लिया, आपने एक प्रोडक्ट बना लिया, अगर आपने फोटो फ्रेम बना लिया, वो तो वेस्ट नहीं होता है, वो आप एक साल बाद भी बेच सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं। पर खाना जो है वो चौबीस घंटे के अंदर आपको कंज्यूम करना पड़ेगा या आपको फेंक देना पड़ेगा। तो इसलिए Margin जो है इस जगह पे बहुत अच्छा Margin है, पर प्लीज इक्वेट इट, आपके मार्केट के अनुसार ये चलेगा कि आप क्या बेच रहे हैं। अगर आप बिरयानी बेच रहे हैं या अगर आप मैगी बेच रहे हैं तो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका Margin कितना होना चाहिए। थोड़ा टैली कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आपके आपके Competition कौन है, क्या है, आपको Margin पता चल जाएगा। आपका ओवरहेड कॉस्ट जब आप देखेंगे और सेलिंग प्राइस देखेंगे, मतलब मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट और सेलिंग कॉस्ट, उसमें तो आपका Margin आता है, वो जब आप कैलकुलेट करोगे आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट होता है कौन सा Industry है, ये फूड Industry है एंड फूड डिलीवरी Industry है। इसमें ज़्यादा आपको बताने की ज़रूरत नहीं, आप बहुत स्मार्ट हो, आपको पता चल जाएगा। और इसमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि Competition क्या है। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं कि Competition कौन है। Competition में आपका जो लोकल रेस्टोरेंट है, जिनके यहाँ पे अभी Customer नहीं आ रहे हैं वो अभी आपका ऑनलाइन में खाना बेच रहे हैं, या आपके फास्ट फूड जो बेचते हैं वो आपके Competition है। फिर उसी के साथ साथ बहुत सारे होटल्स आपके बंद हो जा रहे हैं, वो आपके Competitions हैं। और उसी के साथ ये वीडियो देख के जो अपना बिजनेस शुरू करने वाले हैं वो भी आपके Competition है। बहुत सारे फास्ट फूड सेलर्स या जितने भी सेलर्स हैं जो स्विगी जोमेटो में आपके साथ कम्पीट कर रहे हैं, अगर आप इंडिपेंडेंटली बेचना चाहते हैं तो स्विगी जोमेटो जो फूड डिलीवरी है, फूड डिलीवरी ऐप भी आपका Competition है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये सारे इतने सारे आपके Competition से आप तो एकदम चक्रव्यूह में बीच में फंस गए हो, पर इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैं आपको बताऊंगा, इस वीडियो के अंत तक आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा किस तरीके से आप इस बिजनेस में भी जीत सकते हैं। Competition हुआ तो क्या हुआ, Competition है मतलब मार्केट है मतलब Customer है। इस जगह में भी आप आसान से आसानी से जीत सकते हैं। अगर आप खुले दिमाग से काम कर रहे हैं, थोड़ा सा स्मार्ट बन के काम कर रहे हैं, तो आराम से आप इसमें जीत सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे आप जीत सकते हैं। और उसके बाद आ जाता है कि आपको किस तरीके का Workforce चाहिए। Workforce यहाँ पे जैसे आपको पता है कि आपको हाईली स्किल्ड एकदम नहीं चाहिए, आपको लो स्किल्ड चाहिए या सेमी स्किल्ड चाहिए। और आपको इस तरीके के लेबर फोर्स चाहिए जिसको आप काम सिखा सकें। आपको खुद ट्रेन करना पड़ेगा कि ये खाना बनाओ, यहाँ पे इतना वन टेबल स्पून आपको ये डालना पड़ेगा, टू टेबल स्पून आपको ये डालना पड़ेगा, आपको एक रेसिपी बना के रखनी पड़ेगी और आपको बैच प्रोसेसिंग, बैच में आपको खाना जो है बनाना पड़ेगा। तो ये आपको पता ही है, आपको लो स्किल से ही काम करना पड़ेगा, सेमी स्किल से काम करना पड़ेगा। और सेमी स्किल और लो स्किल जो है उसमें ओवरहेड कॉस्ट आपका कम होता है। हाई स्किल अगर आप लेबर लेते हैं या हाई स्किल किसी को हायर करते हैं तो आपका बीस हज़ार तीस हज़ार रुपये आपका खर्चा हो जाता है। सेमी स्किल आपका बारह हज़ार पंद्रह हज़ार में आ जाएगा, लो स्किल्ड आपका आठ से सात हज़ार में आ जाता है। तो इसी तरीके से ऑब्वियसली डिपेंड करता है Location में, बट ये आपका ब्रांच हो जाता है। सो आप यहाँ पे सेमी स्किल से भी काम करा सकते हैं, लो स्किल से भी काम करा सकते हैं। सो, आप यहाँ पे ये फाइनल ऑब्जेक्टिव है, यहाँ पे आपको ये पता चलेगा कि किस तरीके से आप यहाँ पे जीत सकते हैं। फर्स्ट इज प्राइस, ऑब्वियसली सस्ता खाना, अच्छा खाना, बहुत ही बढ़िया खाना, लोग आपके पीछे भागेंगे। इसलिए आप देखोगे बहुत सारे ऐसे मूवीज में भी आपने देखा होगा या खुद भी आपको पता है कि इस जगह पे बारह रुपए में अच्छा डोसा मिलता है, लोग वहीं पे जाके खड़े रहते हैं कि उन लाइन दिया हुआ रहता है। ब्रांड वैल्यू आपका एक दिन में नहीं होगा। जैसे बहुत सारे अच्छे अच्छे ब्रांड्स तैयार हो गए हैं, बड़े ब्रांड्स जैसे डोमिनोज, केएफसी आपको पता है, पर लोकली आप देखोगे अम्मा का खाना या ताऊ जी का दुकान, ऐसा टाइप का ढाबा, ये शर्मा जी का ढाबा, सिंह जी का ढाबा, कौर जी का ढाबा, ऐसा आपको ढाबा मिलेगा। तो उसका मतलब क्या है कि आपका ब्रांड वैल्यू उन्होंने, ये टाइम लगता है, इसमें टाइम लगता है, तो ये इसमें आपको टाइम देना पड़ेगा क्योंकि आप लॉन्ग टर्म बिजनेस कर रहे हैं। Sales marketing is very important. अभी इस जगह पे लॉकडाउन में आपको बाहर मार्केटिंग करके फायदा नहीं, आपको ऑनलाइन।
मार्केटिंग करना पड़ेगा। फेसबुक, यूट्यूब में आप जाइए, यूट्यूब में ऐसे वीडियोस बनाएं कि मैं इस तरीके से खाना बनाता हूँ, कस्टमर फीडबैक लीजिए, कस्टमर को बोलिए टेस्टिमोनियल वीडियो बना के आपको भेजेगा, वो आप यूट्यूब में अपलोड कीजिए, उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। तो आप उसको, उस वीडियो को, टेस्टिमोनियल को प्रमोट करके आप ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को लेके आ सकते हैं। आपको मार्केटिंग और सेल्स में इनिशियली आपको ज़्यादा आपको एफर्ट डालना पड़ेगा। Location डिपेंड करता है, जैसे मैंने कहा कि हॉस्पिटल, स्कूल, कॉलेजेस या आपके ऐसे एरिया जहाँ पे लोग रहते हैं जो आपका टारगेट ऑडियंस है। कस्टमर सर्विस अच्छा होना पड़ेगा, उनको प्रॉम्प्ट रिप्लाई देना पड़ेगा। अगर कोई सुबह आपको बोलता है कि मुझे ब्रेकफास्ट चाहिए ग्यारह बजे, तो आप कोशिश कीजिए उनको केटर करने का, या उनको बताइए कि अभी तो ब्रेकफास्ट खत्म हो गया, आप लंच ले लो। क्वालिटी आपको अच्छा होना पड़ेगा। बहुत जगह पे देखोगे अभी भी ऐसे ठेले मैंने देखे हैं, मैंने खुद एक डॉक्यूमेंट्री मैंने बनाया था, वो अगर आप देखना चाहते हैं तो क्यू बॉक्स विजुअल जाके वहाँ पे रोल मैन सर्च कीजिए, आपको मिल जाएगा। यहाँ पे एक रोल वाले के साथ ठेला जो चलाता है उससे उसका मैंने डॉक्यूमेंट्री बनाया था। वो आपका किसान का केचप यूज करता है, काजू देता है रोल में, एक रोल में, और वो एक रोल बेच बेच के उसने एनफील्ड बुलेट कमा बना लिया है। हर महीने चालीस हज़ार, पचास हज़ार, अस्सी हज़ार रुपये कमाता है अपने ठेले से, एक रोल बेच के, सिर्फ एक रोल बेच के। तो वहाँ पे क्वालिटी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अगर आपको क्वालिटी अच्छा है, लोग ऐसे ही आएंगे। इनिशियली यहाँ पे मेन आपको लगेगा कि प्राइस और क्वालिटी कैसे मेंटेन करें। इस जगह पे आप थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कीजिए, आपको पता चल जाएगा कि किस प्राइस में मैं अच्छा क्वालिटी दे सकता हूँ, पर क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए। विजिबिलिटी होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि खाने वाले एरिया में ना क्या होता है कि लोग भूखे होते हैं तभी आपको याद करते हैं। ऐसे वक्त में कोई याद नहीं करता, सोने वक्त कोई खाता नहीं है, पर जब भूख लगती है ना तभी आपको याद करते हैं। इसलिए आप देखोगे प्राइम टाइम में जैसे सात से आठ बजे, दस से ग्यारह बजे इतना आपको ऐड मिलेगा, खाने वाले ऐड आपको मिलते रहते हैं। तो visibility is also very important कि आपको सही समय पे सही जगह पे विजिबल होना पड़ेगा, ताकि लोग आपको रीच आउट करके आपसे आपका स्वादिष्ट खाना मंगवा सके और आपको अपना जो है अपना भोजन जो आप जब अपना पेट पूजा भी कर सके और आपको कमाई भी दे सके। तो इस जगह पे आप सब्सक्रिप्शन पैकेज कर सकते हैं, जैसे ब्रेकफास्ट हो गया, ठीक है, और आपका लंच हो गया, फिर आपका डिनर हो गया। तो इस इस जगह पे आपने उनको बोल दिया कि अरे भाई खाना तो आपको डेली है, आप दो दिन छोड़ छोड़ के तो खाना नहीं खाते हो, डेली तो आपको खाना खाना होता है, तो आप ब्रेकफास्ट का एक पैकेज ले लो एक महीने का, वेज वाला अकेला ये जो भी है ये आपका नौ सौ रुपये, लंच आप ले लो बारह सौ रुपये, डिनर आप ले लो दो सौ रुपये, दो हज़ार रुपये, और पूरा महीने का ये पैकेज आपका हो गया पाँच हज़ार रुपये में। आप देखो ऐसे पैकेज सिस्टम करके रखो तो सब्सक्रिप्शन में सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि कस्टमर रिटेंशन बहुत दिनों तक रहता है, कस्टमर को आप रिटेन कर पाते हो, आप उसको हर बार आपको एक एग रोल बेच के भागना नहीं पड़ता है उसके पीछे, आप एक कस्टमर को दो महीना तीन महीना आप होल्ड कर सकते हो। और एक कस्टमर को अगर आप पाँच महीने पाँच हज़ार रुपये प्रति महीना तीन महीना होल्ड करते हैं तो उसका लाइफ टाइम वैल्यू कितना हो गया, पंद्रह हज़ार रुपये आप उसका लाइफ टाइम वैल्यू हो गया। तो इसी तरीके से आपको सब्सक्रिप्शन पैकेज किसी तरीके से कोशिश करना पड़ेगा कैसे आप सब्सक्रिप्शन पैकेज इसमें इस्तेमाल कर सकें। अच्छे क्वालिटी का मटेरियल जैसे मैंने कहा कि इस्तेमाल कीजिए, घटिया क्वालिटी का मटेरियल मत इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि लोग जब मुंह उसको चबाएंगे, मुंह में डालेंगे, उनको पता चल जाएगा कि आप अच्छा माल इस्तेमाल कर रहे हैं या घटिया माल इस्तेमाल कर रहे हैं।
और इस जगह पे चॉइसेस इस्तेमाल चॉइसेस उनको ऑफर कीजिए। जैन लोगों के लिए without any onion, any garlic, any ginger आप ऑफर कीजिए। जो वेजिटेरियन है उनको वेज आप ऑफर कीजिए, जो आपके नॉन वेजिटेरियन हैं उनको आप नॉन वेज ऑफर कीजिए। तो इसी तरीके से बहुत सारे जो हमारे सोसाइटीज़ है, कम्युनिटीज़ है, ये डिपेंड करता है आप कहाँ पे रहते हैं। अगर आप जैन मेजॉरिटी वाले एरिया में रहते हैं तो ऑब्वियसली वहाँ पे अगर आप नॉन वेज बेचेंगे तो कोई नहीं लेगा। अगर आप कोई मारवाड़ी या गुजराती एरिया में रहते हैं तो वहाँ पे अगर आप वेज बेचते हैं तो बहुत अच्छा बिकेगा। अगर आप साउथ इंडियन कम्युनिटी में रहते हैं तो वहाँ पे अगर आप वेज बेचेंगे तो बहुत अच्छा होगा। तो जो जहाँ पे जैसा आदमी खाता है, जैसा उसका कल्चर है, उस तरीके से आपको अपना जो पैलेट है, जो ऑफ चॉइसेस है, वो ऑफर करना पड़ेगा ताकि आपका Customer आपके पास ज़्यादा आए। क्योंकि अगर आप वेज एरिया में नॉन वेज बेचेंगे कोई खाएगा, कोई नहीं खाएगा। अगर आप नॉन वेज एरिया में वेज बेचेंगे कोई खाएगा, कोई नहीं खाएगा। अगर आप नॉन वेज एरिया में जैन फूड बेचेंगे कोई खाएगा, कोई नहीं खाएगा। तो इस जगह पे इसी तरीके से आपको समझना पड़ेगा, आपका टारगेट ऑडियंस मैंने आपको बता दिया है, उसी तरीके से आप इस बिजनेस में आगे बढ़ सकते हैं। और क्योंकि Competition तो हर जगह होता है और इस Competition में इसी तरीके से इस स्टेप बाय स्टेप जैसा मैंने आपको बताया, इस तरीके से आप इस रेस को जीत सकते हैं।